नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant बोले 1932 पर है कायम, फिर से लाएंगे विधेयक। Jharkhand विधानसभा का छह दिवसीय मानसून सत्र कुछ उपलब्धियों और कुछ विवाद के बीच संपन्न हो गया है। सत्र के अंतिम दिन मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अपने वक्तव्य में पीएम मोदी, भाजपा और आजसू विधायक सुदेश महतो पर जमकर निशाना साधा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि भाजपा के लोगों ने विधि व्यवस्था की बात को लेकर सदन की ही विधि व्यवस्था बिगाड़ दी। मैं समझ नहीं पाया कि आखिर विपक्ष के पास क्या है, जनता को क्या बताना चाहते थे। इनके पास मुद्दे हैं ही नहीं, ऐसा लगता है जैसे कहीं से इंपोर्ट करते हैं। कभी इन लोगों ने साठ चालीस, कभी विधि व्यवस्था तो कभी भ्रष्टाचार की बात की। अपने वक्तव्य को आगे बढ़ाने से पहले मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राहुल गांधी के पक्ष में आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला देते हुए उन्हें शुभकामनाएं दी है। उन्होंने कहा है कि गलत की हार हुई और सच की जीत। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि ये लोग आदिवासी, दलित, पिछड़ों की बात करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा यही लोग घृणा करते हैं। इस पर भाजपा के मुख्य सचेतक बिरंची नारायण ने आपत्ति जताई। भाजपा के विधायकों ने सदन से वॉकआउट कर दिया। भाजपा की गैर मौजूदगी में मुख्यमंत्री ने कहा है कि ये लोग धन बल पर सत्ता में काबिज हैं। कदाचार और पेपर लीक पर अंकुश लगाने के लिए बिल लाया तो महामहिम के यहाँ पहुँच गए और उसे काला कानून बताने लगे। ये लोग बंदूक की नोक पर देश चलाना चाहते हैं। सिर्फ झारखंडियों को रोजगार व स्वरोजगार देगी सरकार, Cm Hemant. Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के अंतिम दिन समापन अभिभाषण में कहा है कि हम हजारों पदों पर नियुक्ति कर चुके हैं, वहीं 40 से पचास हजार पदों पर और नियुक्ति की प्रक्रिया को आगे बढ़ा चुके हैं। मैं इस बात की गारंटी देता हूं कि सिर्फ और सिर्फ झारखंडियों को ही रोजगार व स्वरोजगार दूंगा। कहा है कि नियुक्ति में जो 15 से 20 फीसदी बाहरी आ रहे हैं उसे भी रोकेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि मणिपुर में आदिवासी समाज का उत्पीड़न हो रहा है, वहां की सरकार मूक दर्शक बन तमाशा देख रही है। Jharkhand में हटिया समेत 20 रेलवे स्टेशनों का प्रधानमंत्री 6 को करेंगे शिलान्यास। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 6 अगस्त को अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत पूरे देश में 506 रेलवे स्टेशनों के आधारभूत संरचना का उन्नयन संबंधी कार्यों का ऑनलाइन शिलान्यास करेंगे। इसके तहत Jharkhand में भी राजधानी Ranchi के हटिया रेलवे स्टेशन समेत राज्य के 20 रेलवे स्टेशनों का आठ सौ छियासी करोड़ रुपए की राशि से इन स्टेशनों में बुनियादी सुविधाओं के साथ साथ यात्रियों को हर तरह की सुविधा उपलब्ध कराने का प्रयास होगा। इस योजना के तहत हटिया स्टेशन के उन्नयन के लिए सर्वाधिक 355 करोड़ रुपए राशि खर्च की गई है।
हजारीबाग की बहू बनेगी विदेशी महिला बरबरा पोलाक। पोलैंड की विदेशी महिला हजारीबाग जिला की बहू बनेगी। इसके लिए शुक्रवार को कोर्ट मैरिज के लिए निबंधन कार्यालय में अर्जी दाखिल किया गया है। सनिकी पोलैंड की रहने वाली उनचास वर्षीय बरबरा पोलाक पिता जोडविला ने 28 वर्षीय प्रेमी सदाब मलिक पिता सहूद मलिक खुटरा के साथ शादी के संबंध में बंधने जा रही है। वहीं शुक्रवार को महिला अधिवक्ता मोनी कुमारी ने निबंधन कार्यालय में प्रेमी प्रेमिका के साथ कोर्ट मैरिज के लिए आवेदन जमा किया है। इसको लेकर जिला अवर निबंधक राजकुमार मधेसिया ने कहा है कि शादी के लिए आवेदन की अर्जी फाइल कर दी गई है। अर्जी में दोनों का फोटो के साथ हस्ताक्षर है। अर्जी दाखिल करने के 30 दिनों के बाद कार्यालय द्वारा मैरिज सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इसी बीच सरकारी नियमानुसार दावा आपत्ति पेश करने का समय दिया गया है। Jharkhand सरकार पर कर्ज का बोझ बढ़कर करोड़ों में पहुंचा। Jharkhand के प्रधान महालेखाकार ने विधानसभा के मानसून सत्र के आखिरी दिन Jharkhand के वित्तीय स्थिति की जानकारी दी। उन्होंने राजस्व उगाही के मामले में संतोष जताया और राजकोष घाटा की जानकारी दी। साथ ही बताया कि Jharkhand सरकार का कर्ज करोड़ों में पहुंच गया है। बता दें, Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के आखिरी दिन Jharkhand सरकार के निष्पादन और अनुपालन लेखा परीक्षा प्रतिवेदन और राज्य वित्त प्रतिवेदन और राज्य वित्त 2021-22 विधानसभा के पटल पर पास होने के बाद Jharkhand के प्रधान महालेखाकार उदय शंकर प्रसाद ने वित्तीय स्थिति की जानकारी दी। उन्होंने बताया है कि Jharkhand में इस वित्तीय वर्ष रेवेन्यू में बढ़ोतरी हुई है और इस वर्ष रेवेन्यू सरप्लस स्टेट के रूप में देखा जा रहा है। इस वर्ष Jharkhand को रेवेन्यू के रूप में छः हज़ार नौ सौ चौवालीस करोड़ रुपए मिले हैं, जो पिछले वर्ष से बेहतर है और वर्ष 2021-22 वित्तीय वर्ष का रेवेन्यू पिछले वर्ष से बेहतर है। Jharkhand और बिहार के किसान हुए एकजुट, पानी की मांग। पलामू में बिहार Jharkhand के किसान एकजुट हो गए हैं। किसानों ने एकजुट होकर आंदोलन की शुरुआत की है। ये लोग बटाने डैम से पानी नहीं मिलने से नाराज हैं। बता दें, पानी के सवाल पर Jharkhand और बिहार के किसान एकजुट हो गए हैं। दोनों राज्यों के किसानों ने मिलकर आंदोलन की शुरुआत की है। दरअसल Jharkhand बिहार सीमा पर नेशनल हाईवे अंठानवे का चौड़ीकरण किया जा रहा है। चौड़ीकरण के दौरान बटाने डैम से निकलने वाला मुख्य नहर बंद हो गया है। नहर बंद होने से नाराज किसानों ने गुरुवार से आंदोलन की शुरुआत की है। आंदोलन की पहली कड़ी में चौड़ीकरण का कार्य कर रही कंस्ट्रक्शन कंपनी के कार्यालय और साइट पर किसानों ने धरना दिया। इस दौरान किसानों ने कंस्ट्रक्शन कार्यालय को बंद करवा दिया है। सहारा में निवेशकों के फंसे पैसे मिलने शुरू। सहारा की चार सहकारी समितियां Sahara credit cooperative society limited, Sahara universal multipurpose society limited, Hamara India credit cooperative society limited और start multipurpose cooperative society limited में फंसे निवेशकों के पैसे मिलने शुरू हो गए।
केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने सहारा रिफंड पोर्टल के जरिए पहले चरण में सहारा के 112 निवेशकों के खाते में दस हजार रुपये ट्रांसफर किए हैं। गृह मंत्री ने बताया है कि 18 लाख निवेशक इस पोर्टल पर अब तक अपना रजिस्ट्रेशन भी करा चुके हैं। विधानसभा का मानसून सत्र हुआ खत्म, Cm Hemant ने जताई संतुष्टि। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र कई मायनों में अहम रहा। 28 जुलाई से 4 अगस्त तक चल रहे इस मानसून सत्र के दौरान राज्य सरकार के द्वारा जहां नकल विरोधी विधेयक सहित कई महत्वपूर्ण विधेयक को सदन से पास कराया गया, वहीं सदन की कार्यवाही के दौरान नियोजन नीति, सुखाड़ और विधि व्यवस्था को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच नोकझोंक होती रही। बता दें, छह दिनों के इस मानसून सत्र के द्वारा सदन में कुल 131 अल्पसूचित प्रश्न, 233 तारांकित प्रश्न स्वीकृत हुए हैं। इनमें से नौ अनुसूचित प्रश्न का सदन में जवाब दिया गया तथा 218 तारांकित प्रश्नों के उत्तर सदन को प्राप्त हुए हैं। वहीं छह अनुसूचित प्रश्नों के उत्तर तथा पाँच तारांकित प्रश्नों के उत्तर विभागों के पास लंबित है। सुभाष मुंडा हत्याकांड की गुत्थी सुलझा। माकपा नेता सुभाष मुंडा की हत्या के बाद रांची पुलिस की कार्यशैली को लेकर हजारों सवाल उठे हैं। विधानसभा तक हंगामा हुआ, साथ ही हत्या की रात नगड़ी में भीड़ ने भी जमकर उपद्रव मचाया। इसी दौरान पुलिस के वाहन तोड़े गए, यहां तक कि भीड़ ने पुलिस अफसरों को भी निशाना बनाने की कोशिश की। नतीजतन रांची पुलिस सहित पूरा पुलिस मुख्यालय भारी दबाव में था, लेकिन इस हत्याकांड की गुत्थी को रांची एसएसपी की अगुवाई में युवा सब इंस्पेक्टर ने सुलझा लिया है। बता दें, 2018 बैच के सब इंस्पेक्टर रोहित कुमार को नगड़ी थाने का इंचार्ज उस समय बनाया गया जब एक तरफ भीड़ सड़कों पर उत्पात मचा रही थी। Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक को लेकर भाजपा ने लगाए सरकार पर आरोप। Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक 2023 का भारतीय जनता पार्टी लगातार विरोध कर रही है। इस संबंध में बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में भाजपा के एक प्रतिनिधिमंडल ने राजभवन में राज्यपाल से मुलाकात कर इस विधेयक को अपनी सहमति नहीं देने का आग्रह किया है। इसके बाद विधानसभा पहुंचे बाबूलाल मरांडी ने आरोप लगाया है कि आने वाले दिनों में जो छब्बीस हजार नियुक्तियां होने वाली है उसे बेचने की तैयारी है, इसीलिए विरोध के आवाज़ को दबाने के लिए यह काला कानून बनाया गया है। वहीं कांग्रेस नेता प्रदीप यादव ने कहा है कि राज्य के युवा चाहते हैं कि वो भ्रष्टाचार और कदाचार मुक्त प्रतियोगी परीक्षा में शामिल हो और अपना भविष्य बनाए। Cm Hemant ने विपक्ष पर साधा निशाना, कहा बेवजह करते हैं हंगामा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने भाजपा को मुद्दा विहीन करार दिया है। शुक्रवार को विधानसभा के मानसून सत्र के समापन भाषण के दौरान उन्होंने कहा है कि इनके पास कुछ नहीं है, ये मुद्दे को इंपोर्ट करते हैं। विपक्ष की भूमिका सदन में बड़ी होती है, अगर विपक्ष नहीं है तो सरकार के कामकाज का आकलन नहीं होता। विपक्ष मेरे लिए भी अहम है, लेकिन ये मनमानी करते हैं। विपक्षियों ने विधि व्यवस्था को लेकर सदन की विधि व्यवस्था खराब कर दी।
बेवजह के हंगामे के बाद भी काम होता रहा। विपक्ष के पास विषय क्या है, जनता को क्या कहना है, राज्य को क्या संदेश देना है, इनके सवाल और जवाब क्या है, मैं कभी समझ नहीं पाया। इनके पास मुद्दा नहीं है, ये मुद्दा इंपोर्ट करते हैं। Jharkhand में जातीय जनगणना कराने का विचार रखती है सरकार, मंत्री आलमगीर आलम। Jharkhand सरकार राज्य में जातीय जनगणना कराने का विचार रखती है। इसे लेकर प्रस्ताव Jharkhand विधानसभा से पारित कराकर केंद्र को भेजा जाएगा। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने यह जानकारी शुक्रवार को सदन में विधायक प्रदीप यादव के ध्यानाकर्षण प्रस्ताव पर सरकार के जवाब के क्रम में दी है। उन्होंने कहा है कि पटना उच्च न्यायालय ने भी बिहार में जातीय जनगणना की अनुमति प्रदान की है। विधायक प्रदीप यादव ने ध्यानाकर्षण के माध्यम से राज्य में जातीय जनगणना कराने की मांग करते हुए कहा था कि राज्य में पिछड़ी जाति की आबादी 50 से 60 प्रतिशत है, लेकिन इस जाति को 14 प्रतिशत ही आरक्षण प्राप्त है। गोप समुदाय पर मवेशी चराने का बनाया जा रहा दबाव। Jharkhand के चाईबासा में सदर प्रखंड अंतर्गत मुफस्सिल थाना क्षेत्र के खुट्टा गांव के गोप समुदाय और ग्रामीणों के बीच उत्पन्न विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा। विवाद और गहराते ही जा रहा है। गोप समाज के लोग पिछले एक माह से बंदी की तरह रहने को विवश हैं, क्योंकि गांव के ग्रामीण गोप समुदाय पर जबरन मवेशी चराने को लेकर दबाव बना रहे हैं। इसी कारण गोप समुदाय व गांव के अन्य ग्रामीणों के बीच विवाद उत्पन्न हो गया है। इसे लेकर गांव के ग्रामीण मुंडा की अगुवाई कुछ असामाजिक तत्वों के लोगों ने गोप समाज के लोगों के घर को झाड़ियों से घेराबंदी कर दिया है। इससे गोप समाज के लोगों को आगे जाने में काफ़ी कठिनाई हो रही है। आदिवासी पहचान और अस्तित्व की रक्षा करने का आखिरी मौका, सालखन मुर्मू। Jharkhand में आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष व मयूरभंज उड़ीसा के पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस धूमधाम से मनाया जाएगा। आदिवासियों के संरक्षण संवर्धन की बात होगी, जबकि वास्तव में Jharkhand सहित देश दुनिया में आदिवासी बदहाल हैं। संयुक्त राष्ट्र ने 9 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे से विश्व आदिवासी दिवस मनाना प्रारंभ किया है। चूँकि 9 अगस्त उन्नीस सौ बयासी को जेनेवा में सर्वप्रथम यूएन ने आदिवासियों के मानवीय अधिकारों पर चर्चा की थी। इसी क्रम में 13 सितंबर 2007 को यूएन ने आदिवासी अधिकार घोषणा पत्र भी जारी किया। दुनिया की लगभग 7000 भाषाओं में से 40 प्रतिशत भाषाएं विलुप्त की कगार पर खड़ी है, जिसमें सर्वाधिक आदिवासी भाषाएं हैं। इरफान अंसारी का विवाद से नहीं छूट रहा पीछा। जामताड़ा के कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी का विवाद से पीछा नहीं छूट रहा। आदिवासी समाज के प्रति विवादित बयान को लोग अभी भूल भी नहीं थे कि शुक्रवार को एक बार फिर उनकी जुबान फिसल गई। इस बार इरफान अंसारी अपने ही नेता राहुल गांधी को स्वर्गीय कह दिया। गलती का एहसास होने से पहले ही उनका बयान सोशल मीडिया में वायरल हो गया। हालांकि इरफान अंसारी ने अपनी बातों को सुधारते हुए कहा है कि डिजिटल इंडिया स्वर्गीय राजीव गांधी की देन है। दरअसल मोदी सरनेम मामले में सुप्रीम कोर्ट से राहुल गांधी को राहत मिलने पर कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी पत्रकारों को बयान दे रहे थे। इस दौरान वो देश में डिजिटल इंडिया का भी जिक्र कर रहे थे। इसी बीच उन्होंने स्वर्गीय राजीव गांधी की जगह राहुल गांधी को स्वर्गीय कह दिया है। Cm Hemant से मिले दिवंगत सुभाष मुंडा के परिजन। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से शुक्रवार को Jharkhand विधानसभा में सीपीआईएम नेता दिवंगत सुभाष मुंडा के परिजनों ने मुलाकात की। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने सुभाष मुंडा के माता पिता एवं पूरे परिवार के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त की है। सुभाष मुंडा के परिजनों ने मुख्यमंत्री से मिलकर कहा है कि सुभाष मुंडा परिवार का भरण पोषण करने वाले महत्वपूर्ण सदस्य थे। उनकी हत्या होने से पूरा परिवार दुखी एवं बहुत ज़्यादा चिंतित है। मुख्यमंत्री ने स्वर्गीय सुभाष मुंडा के माता पिता को आश्वस्त किया है कि राज्य सरकार आपके परिवार को हर हाल में न्याय दिलाएगी। आपको बता दें कि पिछले दिनों दलादली स्थित ऑफिस में घुसकर अपराधियों ने सुभाष मुंडा की हत्या कर दी थी। रामगढ़ में तैयार हो रहे फुटबॉल के युवा खिलाड़ी। Jharkhand के रामगढ़ में फुटबॉल के भूटिया और रोनाल्डो जैसे खिलाड़ी तैयार हो रहे हैं। जिले में फुटबॉल को बढ़ावा देने में यहां संचालित डी बोर्डिंग केंद्र का अहम योगदान है। रामगढ़ जिले के एकमात्र डे बोर्डिंग केंद्र गांधी स्मारक प्लस टू हाई स्कूल में यह ट्रेनिंग सेंटर चलाया जा रहा है। यहाँ आठ से चौदह वर्ष के बच्चों को फुटबॉल खेलने की ट्रेनिंग दी जाती है। डे बोर्डिंग केंद्र के कारण फुटबॉल के खेल को बढ़ावा मिल रहा है। साथ ही जो बच्चे खेल में रुचि रखते हैं और करियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए सुनहरा अवसर है। डे बोर्डिंग केंद्र में ट्रेनिंग के दौरान खिलाड़ियों को मासिक भत्ता भी दिया जाता है। राहुल गांधी की सजा पर रोक पर कांग्रेस का विजय जुलूस। मोदी सरनेम टिप्पणी पर आपराधिक मानहानि मामले में कांग्रेस नेता राहुल गांधी को बड़ी राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने एक अंतरिम आदेश जारी कर उनकी सजा पर रोक लगा दी है। इसके बाद कांग्रेस कार्यकर्ताओं में खुशी का माहौल है। शुक्रवार को Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने कांग्रेस भवन से अल्बर्ट एक्का चौक तक विजय जुलूस निकाला। जुलूस में शामिल लोगों ने लड्डू बांटकर खुशियां मनाई। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि सर्वोच्च न्यायालय का फैसला सत्य और न्याय की पुष्टि करने वाला है। भाजपा की पूरी मशीनरी ने निरंतर प्रयासों के बावजूद हम न हार मानने, न झुकने और न दबने वाले हैं। हमें न्याय प्रक्रिया में पूर्ण विश्वास है। उन्होंने कहा है कि यह नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने वाले राहुल गांधी और पूरी कांग्रेस पार्टी की जीत है।
कृषि मंत्री के नाम लेकर अन्नदाताओं को ठगने की कोशिश। सूखे की मार से परेशान रहे अन्नदाताओं को ठग ठगने की कोशिश में लगे हैं। गांवों के कई किसानों को इससे संबंधित फोन आ रहे हैं। ठग स्वयं को कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के कार्यालय का अधिकारी बताते हैं। ठग मुरहू प्रखंड के बिंदा पंचायत अंतर्गत बुड़ुम माइल गांव के एक किसान को दो से तीन बार कॉल कर चुका है। वहीं खुट्टी में रह रहे एक किसान के पास भी कॉल आया। कॉल करने वाला कहता है कि क्या आपके सूखा राहत के लिए फॉर्म भरा था? यह पूछे जाने पर कि आप कौन बोल रहे, कहता है कि मैं Ranchi से कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के ऑफिस का अधिकारी बोल रहा हूँ। रसोईया संयोजिका संघ के प्रतिनिधिमंडल ने Cm Hemant से की मुलाकात। Jharkhand प्रदेश विद्यालय रसोईया संयोजिका संघ के प्रतिनिधिमंडल ने Cm Hemant सोरेन से विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में मुलाकात की। प्रतिनिधिमंडल ने विभिन्न मांगों से संबंधित ज्ञापन सीएम को सौंपा। संघ ने मुख्यमंत्री से मांग की है कि पारा शिक्षकों की तर्ज पर रसोईया संयोजिका को अस्थायी सेवा शर्त नियमावली बनाकर अस्थायी किया जाए। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका की तर्ज पर मानदेय, पाँच लाख का निःशुल्क बीमा, साल में दो साड़ी, सेवानिवृत्ति के बाद पेंशन सहित अन्य मांगों पर विचार किया जाए। सीएम ने प्रतिनिधिमंडल को आश्वासन किया है कि उनकी उचित मांगों पर राज्य सरकार कार्रवाई करेगी। मौके पर विधायक विनोद सिंह, सुदिव्य कुमार सोनू, अंबा प्रसाद संघ के प्रदेश अध्यक्ष अजीत प्रजापति, कोषाध्यक्ष अनीता देवी उपस्थित थे। Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक के खिलाफ राज्यपाल से मिले भाजपा के विधायक। Jharkhand विधानसभा से पारित प्रतियोगी परीक्षाओं में कदाचार रोकने संबंधी विधेयक पर आपत्ति जताते हुए भाजपा ने राज्यपाल से हस्तक्षेप की गुहार लगाई है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में विधायकों के प्रतिनिधिमंडल ने शुक्रवार को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में उल्लेख है कि भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचार और कदाचार मुक्त परीक्षा संचालन की प्रबल पक्षधर है। उपयुक्त विधेयक के द्वारा राज्य सरकार Jharkhand लोक सेवा आयोग, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग जैसी संस्थाओं में प्रतियोगी युवाओं की आवाज़ को दबाकर मनमाने तरीके से प्रतियोगी परीक्षा का संचालन कराना चाहती है। यह आशंका तब और प्रबल हो जाती है जब विगत दिनों जेपीएससी द्वारा आयोजित सातवीं से दसवीं तक की सिविल सेवा परीक्षा और जेएसएससी द्वारा आयोजित कनीय अभियंता परीक्षा में घोर धांधली उजागर हुई है। धन्यवाद।